लेकिन आपके ऊपर राजा प्रभु उसके अधीन पर रहकर राज्य चलाना है कि नहीं? अभी आंटी ने बात किया ये हस्बैंड वाइफ के बारे में, वाइफ लोगों को हाँ, प्रभु के अंदर हस्बैंड के अधीन में रहनी पड़ेगी। तो ये सब राज्य है, राजा का एक हायरार्की है, एक नियम है। मालूम है पिता परमेश्वर, पुत्र परमेश्वर, पवित्र आत्मा परमेश्वर। उसमें भी मैं बता रहा हूं, यीशु मसीह पुत्र परमेश्वर पिता के अधीन में रहता था, अभी भी पवित्र आत्मा भी यीशु के नाम से अद्भुत काम करेगा, यीशु के नाम से प्रार्थना सुनेगा। कभी भी पवित्र आत्मा का नाम से हम प्रार्थना नहीं करते, पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से करते हैं। वहां पर भी एक अधिकार है, एक राज्य है तो उसमें अधिकार चलेगा, एक कंपनी है तो उसमें चलता है कि नहीं, एक हायरार्की ऑर्गेनाइजेशन वाला चार्ट होते हैं, कौन कौन सबसे टॉप, कौन उसके नीचे कौन। परमेश्वर के राज्य है। चौबीस प्राचीन मले में ट्वेंटी फोर एल्डर्स बैठे रहेंगे मुकुट पहने हुए, उसमें आप रहेंगे मुझे मालूम नहीं, <laughs> रह सकते हो, लेकिन प्रभु के लिए जो ज्यादा मेहनत की वही लोग यहाँ पर पौलुस जरूर रहेगा, मैं विश्वास करता हूँ। पुराना नियम के बारह लोग, नया नियम के बारह लोग रहेंगे उसमें। लेकिन वो लोगों को भी बाइबल में देख रहे हैं, जब स्वर्ग राज्य में प्रभु की महिमा प्रकट होने लगे, वो लोग भी अपना मुकुट को क्या किया, प्रभु के प्रभु के आगे रख दिए, नीचे रख दिए। बोला आप ही महिमा के योग्य है यार, युगानुयुग आप ही राजा रहेंगे, हम लोग भले राजा है, भले हम स्वर्ग में आ गए। इस राज्य का तत्व समझ लो, आपका अधिकार होगी, लेकिन आपके ऊपर एक अधिकार होगी। मेरा भी अधिकार है आप लोगों के ऊपर, लेकिन मेरे ऊपर परमेश्वर का अधिकार है। उस अधिकार से मुझे डरते हुए इस अधिकार को सही ढंग से इस्तेमाल करना, गलत इस्तेमाल नहीं करना। राज्य परमेश्वर का है, मालूम है हमें ठेका में दिए, बच्चे लोग आपका नहीं है, मालूम है परमेश्वर आपको दिए हैं उनको चलाने के लिए। जो भी आपको दिया गया अनुग्रह से मिला है। महाराजा आने वाला है।